नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग इंदौर द्वारा जो है notification जारी कर दिया गया है MPPSC का, जिसमें पहले सहायक संचालक कृषि से संबंधित जो notification है वो जारी कर दिया गया था, जो कि केवल कृषि विभाग या कृषि से जिन्होंने भी स्नातकोत्तर स्नातक की है उनके लिए था। अब जो notification जारी कर दिए गए हैं वो वन सेवा क्षेत्र और प्रशासनिक सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आए हैं। तो आइए देख लेते हैं किस प्रकार से पदों का डिस्ट्रीब्यूशन है और परीक्षा कब आयोजित की जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं, प्रीलिमिनरी जो परीक्षा है, प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन प्रारंभिक परीक्षा के रूप में जो है ऑफलाइन टिक मार्क वस्तुनिष्ठ जो है वो परीक्षा होगी, जिसमें सामान्य अध्ययन का 10 बजे से 12 बजे पेपर दिनांक 12 जनवरी 2020 को होगा। वहीं दूसरा पेपर उसी दिन आपका आयोजित किया जाएगा 2:15 से 4:15, दो घंटे का समय आपको दिया जाएगा हर पेपर के। तो आइए देख लेते हैं और क्या नियम कानून इस बार चेंज हुए हैं, फीस में किस प्रकार की वृद्धि की गई है। तो देख लीजिए किस प्रकार से पद हैं। सामान्य प्रशासन विभाग की बात कर लेते हैं, राज्य प्रशासनिक सेवा उप जिलाध्यक्ष की बात कर लेते हैं, deputy collector तो सत्ताईस सौ सत्ताईस पेस्ट जो पोस्ट हैं उसका जो ग्रेड पे है वो चौवन सौ है। वहीं डीएसपी बाईस पोस्ट चौवन सौ ग्रेड पे। वित्त विभाग में कनिष्ठ वेतनमान कोषालय अधिकारी चौबीस पोस्ट हैं। वहीं सहायक संचालक स्थानीय निधि संपरीक्षा छः। जनसंपर्क विभाग के अंतर्गत सहायक संचालक जनसंपर्क के ग्यारह पद हैं। इसके और खाद्य विभाग की बात कर लेते हैं, दो पद हैं। आपूर्ति अधिकारी, जिला आपूर्ति अधिकारी की स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत सहायक संचालक के साठ पद हैं। वहीं सामाजिक न्याय एवं निःशक्त जन कल्याण विभाग सहायक संचालक संवर्ग के लिए चौवन सौ ग्रेड पर निर्धारित किया गया है, कुल उन्नीस पोस्ट। वहीं राजस्व विभाग की बात कर लेते हैं, जो कि तृतीय श्रेणी कार्यपालिक पोस्ट हैं, उनका छत्तीस सौ ग्रेड पे होता है। नायब तहसीलदार इकहत्तर पद और वित्त विभाग के अंतर्गत मध्य प्रदेश अधीनस्थ लेखा सेवा तो अट्ठासी पद, कुल मिलाकर तीन सौ तीस पदों के लिए notification जारी कर दिया गया है। इस बार परीक्षा बावन जिलों में ही आयोजित की जा रही है। ठीक है, जो भी पुलिस विभाग के अंतर्गत पोस्ट हैं उनके लिए या वन विभाग के अंतर्गत हैं उसमें अलग मापदंड चलता है। तो आइए देख लेते हैं पुलिस विभाग के अंतर्गत जो डीएसपी की पोस्ट है उसमें आप पुरुष की जो हाइट है 168, महिलाओं के लिए 155 निर्धारित की गई। वहीं आपके सीने का जो घेराव होना चाहिए वो 84, 89 होना चाहिए। ठीक है, ऑनलाइन आवेदन ज़रूर करें, वही एक्सेप्ट होगा। ठीक है, ऑनलाइन आवेदन आप 20 नवंबर से कर सकते हैं। परीक्षा शुल्क साढ़े सात सौ रुपये S C S T O B C या दिव्यांगजन व अन्य के लिए पंद्रह सौ रुपये। दोनों परीक्षाओं के लिए आप करते हैं, जैसे वन और एडमिनिस्ट्रेटिव, तो आपके लिए एक हज़ार रुपये और और अन्य के लिए दो हज़ार। चालीस रुपये सभी को देना पड़ेंगे। आइए देख लेते हैं किस प्रकार से सिलेबस है या सेकंड पेपर के बारे में आप जानते हैं, जो कि एक लिखित परीक्षा होती है, छः पेपर इसमें होते हैं। पांचवा होता है सामान्य हिंदी का पेपर, और जो अंतिम जो पेपर होता है वो हिंदी लेखन या निबंध लेखन का होता है। ठीक है, इसका सिलेबस भी आपको इसी notification में मिल जाएगा। आप चाहें तो ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर सकते हैं, या मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी जानकारी दे दूंगा। तो आप सभी को पेपर के लिए ऑल the best. हमारे चैनल से ज़रूर जुड़े रहिए। आइए मैं वन जो परीक्षा है उसके बारे में भी आपको नेक्स्ट वीडियो में बता देता हूँ। हमारे चैनल से जुड़े रहिए।